Hello everyone, स्वागत है आप सभी का और अब टाइम है रूट वर्ट्स करने का रूट वर्ट्स में जो आज हमारा वर्ड है वो है बिबलियो बिबलियो मैं कहीं बार करा चुकिया और इसके बिना हमारे जो पिछले रूट वर्ड्स है वो हो भी ने बाएं है बिबलियो आप सभी जानते हैं बिबलियो का मतलब होता है या फिर रिलेशन होता है बुक से बुक से यानि कि किताब कहीं पर भी हमें बिबलियो मिलता है यानि कि कुछ किताब से रिलेटिड बात है अब Biblio से related ये 6 words मैंने लिखे हुए हैं आप इन words को देखी क्या आपको इनके meanings बता हैं हम अपना session स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करते हैं हमारा पास जो words है वह है Biblio class, Biblio film, Biblio clapt, Biblio lettery, Biblio mania, Biblio pole जो पहला word है Biblio class अब देखो इसको समझो Biblio class में जो आपका ये तो हो गया Biblio इसका मतलब तो क्या है books से relation ठीक है चुना मैं इसके लिए दूसरा marker ले लेती हूँ different color का marker आपको easy लेगा समझ में Biblio जो हमारा है वह तो books है और class का मतलब होता है destroy करना ठीक है तो Biblio class या फिर Biblio class is a person one who destroys books जो books को destroy करता है नश्ट करता है विनाश करता है books को जलाता है उस तरह की person को आप कहते है Biblio class one who destroys books is Biblio class next Biblio film Biblio तो आप समझ ही आचुका है आपको film को दीखते है film तो आप जानते हैं क्या होते है film आप देखिए Biblio film होता है books के कुछ-कुछ pages की photos लेना और उस फोटोस को मिला के पुरी से film बनाना clip बनाना उसको आप कहते हो Biblio film I hope समझ में आगया होगा तो Biblio film is a film a film made by capturing photos of the pages of books यह होता है Biblio film next Biblio clapped Biblio तो समझ में आगया clapped का मतलब जी हां क्या होता है चोरी करना चोर किसका किताबों का जो books को चोरी करता है Biblio clapped one who steals books यह होता है Biblio clapped next Biblio letter यह भी मैं बता चुके हूं Biblio तो आप जानते है letter का यह पर भी word मिलता है पागलपन किताबों को खरीता है जब हम छोटे थे mostly जब books फटना जाएं खराबना हो जाएं वियर टॉन से बचाने के लिए मुमी कहती थी इसके binding करा रो तो जो binding कराने की जो process होती है उसको आप कहता है Biblio feggy यह होता है Binding of Binding of books Binding of books I think मुझे different marker यूज करना चाहिए Binding of books is Biblio feggy next देखते है Biblio file यह मैं कली word बता चुकी हूँ Biblio तो होता है books के लिए file जो होता है वो love या like के लिए यूज करते हैं love या like तो Biblio file कौन जगा lover of lover of books lover of books इसको मैं लिख देती हूँ blue से ही तो आपको आपको clarity रहेगी read करने में binding of books binding of books next देखते है bibliotheca bibliotheca is collection collection of books books के collection को आप कहते है bibliotheca collection of books next bibliophagia bibliophagia is type of syndrome इस जिसमें आप books के pages खाते है अब कुसी किसी को आदत होती है books के pages को side से kone से edge से फाड कर खाते है उस तरह का syndrome होता है वो क्या कहलाता है bibliophagia eating eating the pages eating the pages sorry eating the pages of books eating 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 the pages of books यह होता है bibliophagia bibliophag कौन होगा bibliophag आपने एक word चुना होगा किताबी केड़ा है यह तो एकदा मतला बिलकुल हमेशा किताब मेही घुसर है ना वो जो पुरुशन के लिए वर्ड यूस होता है वह होता है bibliophag इसके लिए मैं सबसे बेस वर्ड यूस करूंगे bookworm किताबी केड़ा bookworm means किताबी केड़ा तो bibliophag is a person who is a workworm who always get indulged in books is bibliophag यह बिब्लियों से बनने वाले कुछ important 11 words थे जो कि आपकी vocabulary को enhance करने में बहुत जादा मदद करेंगे I hope आपको इस session समझ में आया होगा कुछ भी doubt रहे तो प्लीज कमेंट करके पूछ लिया कीजिए अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करिए जादे जादे लोगों तक शेयर कीजिए और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजए पागी हमेशा की तरह मेरा नेक्स वीडियो का इंतसार किजा